Hello everyone, welcome back to my channel. So अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो ये है Fauqania Science का पार्ट फोर, ठीक है, पार्ट फोर, और ये है Objective का लास्ट पार्ट। इसके बाद आप लोग का Objective का कोई दूसरा पार्ट नहीं आएगा। अब जो दो पार्ट और आएंगे उसमें मैं आप लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी। तो इस video में जितने भी Objective क्वेश्चन बच गए थे पिछले video में नहीं करा पाई थी, वो इस video में आज मैं ख़त्म कर दूँगी। तो चलिए video को स्टार्ट करती हूँ मैं। तो आप सभी ऊपर जितने भी सवाल देख रहे हैं सारे के सारे, ठीक है, जितने सवाल आप लोग देख रहे हैं सबके सब मैं आप लोग को पिछले video में करा चुकी हूँ और इस video में आप लोग को जो बच गए थे वो सारे पार्ट्स कराने वाली हूँ। क्लियर? तो यहाँ तक मैं आप लोग को ऊपर करा चुकी हूँ, ठीक है, यहाँ तक मैं आप लोगों को करा चुकी हूँ। अब यहाँ पे नीचे वाले पार्ट्स में यहाँ से कराऊंगी। तो चलिए यहाँ पे आप सभी देखिए Objective क्वेश्चन मारूजी सवालात है। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं क्वेश्चन है, ऑप्शन है, आंसर नहीं। आंसर मैं बताऊंगी और आप लोग चाहो तो उससे पहले भी आप लोग खुद से भी video को पॉज करके सारा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं। यानी कि आप लोग किस तरह से इसे आप लिखोगे, जैसे आप लोग एक कॉपी ले लेंगे और नंबर वाइज वहाँ पे लिख देंगे, वन का ए होगा या बी होगा। आप लोग खुद से सवाल पढ़ेंगे और उसका आंसर्स देने की कोशिश करेंगे, यानी कि जवाब देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आप लोग एक कॉपी लेकर सारा क्वेश्चन का आंसर नोट कर लीजिए, उसके बाद ये video देखिए कि आप लोग का कितना क्वेश्चन करेक्ट हो रहा है। तो चलिए मैं सारा क्वेश्चन आप लोगों को जल्दी से करा देती हूँ। सवाल नंबर वन, मंदरजा ज़ैल में कौन नबाताई ताती हार्मोन है, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ऑप्शन मेंशन है, इंसुलिन, थायरोक्सिन, एस्ट्रोजन या फिर साइटोकाइन। तो यहाँ पे आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। I hope आप सारा क्वेश्चन का आंसर नोट कर रहे होंगे खुद से। तो चलिए मैं आंसर आप लोगों को बता देती हूँ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, साइटोकाइन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सवाल नंबर टू। तो यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, दो असाब के दरमियान खाली जगह कहलाती है। ऑप्शन यहाँ पे देखिए, डेंड्रॉइड, मानका, एक्सन या फिर हिजान। तो यहाँ पे आप सभी उम्मीद करती हूँ नोट कर चुके होंगे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन बी, मानका। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिमाग जिम्मेदार है किस चीज़ के लिए जिम्मेदार है? तो सोचने के लिए, दिल की धड़कन को बाकायदा रखने के लिए, जिस्म को मुतवाज़िन रखने के लिए, मज़कूरा बाला सभी के लिए। तो यहाँ पे आप सभी आंसर नोट कर लिए होंगे। तो मैं यहाँ पे आप लोग को आंसर बता देती हूँ। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मज़कूरा बाला सभी के लिए। सोचने के लिए भी दिमाग जिम्मेदार है, दिल की धड़कन को बाकायदा रखने के लिए भी है, जिस्म को मुतवाज़िन रखने के लिए भी है। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आप सभी देखिए, आयोडीन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? ऑप्शन यहाँ पे देखिए, गाइटर, ज़िबातिस या फिर डायबिटीज़ जिसे अंधापन कहते हैं, या फिर परकान। तो यहाँ पे आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। फिर यहाँ पे आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सवाल नंबर फाइव, पौधों की लंबाई में इजाफा के लिए तहरीक देता है। ऑप्शन यहाँ पे देखिए, साइटोकाइनिन, जिब्रेलिन या फिर ऑक्सिन या फिर एबिस्क एसिड। तो यहाँ पे आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सिन, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। फिर यहाँ पे सवाल सिक्स देखिए, जिस्म के तवाज़ुन और वज़न के लिए ज़िम्मेदार है। तो यहाँ पे ऑप्शन आप सभी देख सकते हैं, तो यहाँ पे आप सभी ऑप्शन देखिए, सेरेबेलियम या फिर स्पाइनल कॉर्ड या फिर एक्सॉन या फिर न्यूरॉन। तो यहाँ पे आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखिए, यहाँ पे एक पौधे की जड़ हमेशा नीचे और तना ऊपर की तरफ नमो करता है, ये अमल क्या कहलाता है? ऑप्शन देखिए, जियोट्रोपिज्म, पिज्म, ठीक है, हाइड्रोट्रोपिज्म या फिर केमोट्रोपिज्म या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जियोट्रोपिज्म। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखिए, हर एक चैप्टर से मैं यहाँ पे सवाल ली हूँ, ठीक है, हर एक चैप्टर से यहाँ पे मैं Objective क्वेश्चन ली हूँ। तो यहाँ पे ऊपर जो आप लोग को मैं कराई दूसरे चैप्टर का था, अब मैं इसमें कराने वाली हूँ दूसरे चैप्टर का। तो यहाँ पे आप लोग देखिए सवाल वन क्वेश्चन देखिए, कुलियाना के ज़रिए गैर सनफी तौलीद मंदरजा ज़ैल में से किस में होती है? ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है अमीबा, ईस्ट, प्लाज्मोडियम या फिर लिशामानिया, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ईस्ट, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखिए, सारा आंसर नीचे मेंशन रहता है। मंदरजा ज़ैल में से कौन इंसानों में मादा तौलीदी निज़ाम का हिस्सा नहीं है? ऑप्शन यहाँ पे देखिए, बीजदान, रहम, वॉस डिफरेंस या फिर फैलोपियन ट्यूब, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एंथर में होता है यानी कि ज़ीरा दान जिसे एंथर में होता है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे देखिए पंखुड़ियाँ, बेसिक या फिर फूल पात या फिर ज़ीरा दान है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा option D, wait, option D जीरा दाने। क्वेश्चन क्या था? जीरा दान में होता है, जीरा दान में जीरा दान। तो यहाँ पे आप लोग सवाल फोर देखिए, प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ असाधारण तरीके से दो या ज़्यादा दख्तर खलियों में तकसीम हो जाते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें क्या कहा जाता है? तो इंशिकाक कहा जाता है, यानी कि ऑप्शन ही हो जाएगा राइट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस में डीएनए की शक्ल में तआर्ज़ी खसूसियात पाई जाती है? तो किस में पाई जाती है? तो यहाँ पे आप लोग का क्रोमोसोम में, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा राइट, क्रोमोसोम में ही डीएनए होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी देख सकते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है, मंदरजा ज़ैल में किस पौधे में कलम लगाने यानी कि ग्राफ्टिंग का तरीका राइज है? ऑप्शन यहाँ पे मेंशन है, ठीक है, गन्ना, गेंदा, बैगन, आलू। तो यहाँ पे आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा गन्ना, ऑप्शन ए। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं नीचे आंसर भी दिया हुआ है बॉक्स में, हर एक क्वेश्चन का आंसर नीचे दिया ही रहता है। इनमें किसके पत्तों में कलियाँ पैदा होती हैं, यानी कि कलियाँ पैदा होती है? तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ऑप्शन मेंशन है संतरा, गुलाब। तो यहाँ पे आप लोगों का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है।
चलिए कुछ क्वेश्चन अभी और बचे हुए वो भी आप लोग कर लीजिए। अब से अब ज़्यादा क्वेश्चन नीचे बचे नहीं है, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा ही क्वेश्चन बचा। फिर यहाँ पे आप लोग सवाल वन देखिए, इंसान की आंख अपने लेंस के फोकल लंबाई को तरतीब में लाकर मुख्तलिफ़ फासलों पर मौजूद अशिया को फोकस कर सकती है, उसकी वजह है। तो यहाँ पे आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंसानी आँख किस शय की शबीह बनाती है, यहाँ पे ऑप्शन मेंशन है, बट राइट आंसर आप लोगों का हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, रेटिना पर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर देखिए, आम बसारत वाले बालिग फ़र्द की वाज़ेह बसारत का कम तरीन फासला तकरीबन है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ऑप्शन लिखा हुआ है 25 सेंटीमीटर, 2.5 सेंटीमीटर या फिर 0.25 सेंटीमीटर या फिर 1.5 सेंटीमीटर। तो बट आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 25 सेंटीमीटर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आँख के लेंस की फोकल लंबाई में तब्दीली मुंदरजा ज़ैल में से किसकी हरकत की वजह से होती है। ऑप्शन यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नीचे दिया हुआ है, बट राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन सी। क्लियर। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखिए, अब कुछ ही क्वेश्चन बचे हुए हैं, आप लोग वो भी कर लीजिएगा। सफ़ेद रोशनी का सात रंगों में तकसीम होना क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? तो आप सभी का अंसार, यानी कि आ, मतलब कि ऑप्शन सी हो जाएगा राइट, जिसे अंसार भी कहा जाता है। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब दो ही क्वेश्चन और बचे हुए हैं। सफ़ेद रोशनी के मुंतशिर होने वाले सात रंगों का मजमूई नाम क्या कहलाता है? तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं विबग्योर कहलाता है, यानी कि ऑप्शन ए विबग्योर कहलाता है, ठीक है। इसका आप लोग फुल फॉर्म भी ज़रूर याद कीजिएगा। विबग्योर यानी भी से क्या होता है, आई से क्या होता है, ये सब आप लोग को याद होना चाहिए, ठीक है। मैं यहाँ पे आप लोग को याद करा ही देती हूँ, एक बार रिपीट करा देती हूँ। वी से आप लोग का वॉयलेट कलर होता है, आई से इंडिगो, बी से ब्लू, जी से ग्रीन, वाई से येलो, ओ से ऑरेंज, आर से रेड, ठीक है। ये वाला आप लोग याद ज़रूर कीजिएगा कलर का नाम। फिर यहाँ पे आप लोग देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन और सबसे आखिरी क्वेश्चन, सफ़ेद रोशनी के मुंतशिर होने पर सात रंगों के धब्बा को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? तो तीफ कहते हैं, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा राइट। तो ये थे कुछ Objective क्वेश्चन। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा, आप लोगों ने टेस्ट की तरह से लिया होगा, क्योंकि यहाँ पे आप लोग का आंसर नहीं दिया हुआ है। कभी-कभी होता है क्या कि क्वेश्चन के साथ साथ वहाँ पे आंसर भी दिए रहते हैं, तो वहाँ पे आप लोग को प्रैक्टिस करने में नहीं बनता, खुद से आप लोग आंसर नहीं बना पाते। क्वेश्चन पढ़ते हैं, उसके ऑप्शन वहाँ पे रहते हैं, बट उसके नीचे आंसर भी दिए रहते हैं, तो आप लोग वहाँ पे खुद से प्रैक्टिस नहीं कर सकते। लेकिन ये सारा जो मैं क्वेश्चन करा रही हूँ तो इसमें आप लोग को यहाँ पे आंसर देखने को नहीं मिलेंगे, सबसे लास्ट में देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे आप लोग टेस्ट की तरह भी इसे ले सकते हैं। आज आप लोगों ने video देखा, उसके एक दो दिन बाद फिर से आप लोग video देखिए और याद कीजिए कि हाँ ये वाला का क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ये सब आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं इस तरह से भी, ठीक है। फिर मिलूंगी दूसरे video में, उसमें मैं आप लोग को सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी। ये है आप लोग का Science का लास्ट पार्ट Objective का, अब सब्जेक्टिव का एक दो पार्ट और आएगा। क्लियर। चलिए चैनल पे आप लोग बने रहिए, video अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें।